और लंदन में राहुल कैम्ब्रिज के एमबीए के छात्रों को संबोधित करने पहुंचे थे, लेकिन वहां बिजनेस के बजाय सियासत की बात करने लगे।
विदेशी धरती से भारत की छवि खराब करने की कोशिश की। राहुल ने आरोप लगाया कि संसद के बाहर केवल बात करने पर विपक्षी नेताओं को जेल में डाल दिया गया, उनके साथ बेहद सख्ती की गई। राहुल ने आरोप यह भी लगाया कि देश में अल्पसंख्यकों पर हमले हो रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि अगर दुनिया में लोकतंत्र को बचाना है तो भारत में लोकतंत्र को मजबूत करना होगा।
Taken in front of Parliament House. And that's where a whole bunch of opposition members of parliament were just standing there, uh, talking about certain issues, and we were just locked up and put in jail. And that's happened three or four times, right? And, and it's happened relatively violently. That's just an example. And you've also, you've also heard of the attack on minorities, uh, the attack on the press. The, so, so you get a sense of what is going on. Now, the one way I like to think about it is that Indian democracy is a public good, okay? Because it is by far the biggest democracy.
Freedom app से सीखकर आपने बकरी पालन शुरू किया है क्या? अगर ऐसा है तो आप अपनी बकरियों को एक करोड़ ffreedom app के जो ग्राहक हैं उनको बिना किसी खर्चे के आप उन्हें बेच सकते हैं।
Uh, at least fifty percent of people who live under demo- in a democratic space live in India. And so preserving and defending Indian democracy is more than just about India. It's actually about defending the democratic structure and the democratic system on the planet.
अब यह पहला मौका नहीं है जब राहुल ने विदेश दौरे पर जाकर प्रधानमंत्री मोदी और उनकी सरकार पर निशाना साधा हो। पहले भी ऐसा कर चुके हैं और इस बार भी उन्होंने लंदन पहुंचकर भारत के लोकतंत्र को खतरे में बताया।
राहुल ने आरोप लगाया कि भारतीय लोकतंत्र के मूलभूत ढांचे पर हमला हो रहा है। संसद, स्वतंत्र प्रेस और न्यायपालिका पर काफी दबाव है। राहुल ने और क्या-क्या कहा है, आप खुद ही सुनिए।
Everybody knows, and it's been in the news a lot, that Indian democracy is under pressure, is under attack, right? Um, I'm an opposition leader in India, and we, we are navigating, we're navigating that space. Um, what's happening? The institutional framework, which is required for a democracy, uh, parliament, a free press, the judiciary, um, just the idea of mobilization, just the idea of moving around, these are all getting constrained. So we are, we are facing, uh, we're facing an attack on the, on the basic structure of Indian democracy.
ffreedom app से सीखकर आपने बकरी पालन शुरू किया है क्या? अगर ऐसा है तो आप अपनी बकरियों को एक करोड़ ffreedom app के जो ग्राहक हैं उनको बिना किसी खर्चे के आप उन्हें बेच सकते हैं।
आखिर राहुल गांधी जिस पेगासस जासूसी का आरोप लगा रहे हैं उसका सच क्या है, ये जानिए। 2019 में देश में पेगासस जासूसी को लेकर काफी बवाल मचा था। तब आरोप लगा था कि सरकार ने इजराइल की कंपनी से पेगासस जासूसी सॉफ्टवेयर खरीदा है और इसके जरिए देश के करीब 14 से लोगों को जासूसी की गई है।
जिन लोगों की जासूसी का आरोप लगा था उनमें विपक्ष के बड़े नेताओं के अलावा कई पत्रकार, बड़े ऑफिसर, बिजनेसमैन शामिल थे। तो विपक्ष की ओर से संसद में इस पर काफी हंगामा मचाया गया था। संसद की कार्रवाई कई बार प्रभावित भी हुई थी। इससे सरकार ने जासूसी के आरोपों से इनकार किया था, लेकिन विपक्ष के आरोपों की जांच करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने एक एक्सपर्ट कमेटी बना दी। इस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में कहा था कि उसे जासूसी के शक में उनतीस फोन दिए गए थे, जिनमें से पांच फोन में मैलवेयर मिले, लेकिन इसके कोई सबूत नहीं मिले कि वो मैलवेयर पेगासस था। कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में यह भी कहा था कि केंद्र सरकार की तरफ से उसे जांच में कोई सहयोग नहीं मिला था।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।